गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है गुलाब को कटिंग से प्रोपागेट करना बताऊंगा, ग्रो करना बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने मुझे रिकमेंड किया था कि सर आप गुलाब को कटिंग से उगाना बताइए, तो इस वीडियो में मैं आपको जो है गुलाब को कटिंग से उगाने की पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए आखिर तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको जो है देसी गुलाब को कटिंग से उगाने की पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, आप बने हुए हैं Farming Tips यूट्यूब पर। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आप लोग चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोग हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो लोग भी अपने घर पर देसी गुलाब को कटिंग मेथड से बड़ी आसानी से उगा सकें, प्रोपागेट कर सकें। तो चलिए फिर मैं वीडियो की शुरुआत किए देता हूं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों के पास चार देसी गुलाब की हेल्दी कटिंग होनी चाहिए। कुछ इस प्रकार की कटिंग आपको कम से कम छः महीने पुरानी लेनी है। जब भी आप लोग गुलाब की कटिंग ग्रो करें या फिर लगाएं तो एक दो कटिंग ना लगाएं, कम से कम चार कटिंग लगाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है हमारी सभी कटिंग ग्रो हों। और उसके बाद आपको एक कटिंग लेनी है और फिर आपको एक कटर लेना है और इस तरीके से आपको जो है कटर से गुलाब की कटिंग के निचले पार्ट को जो हम मिट्टी में दबाने वाले हैं उस तरह को आपको कुछ इस तरीके से छील लेना है कटर की सहायता से। इस तरीके से जो है आप चारों ही गुलाब की कटिंग को निचले पार्ट को इस तरीके से छील लेंगे। जो पार्ट हम मिट्टी में दबाने वाले हैं उसी पार्ट को आपको जो है इस तरीके से छील लेना है। तो चलिए इसी तरीके से मैं जो है चारों ही कटिंग के निचले सिरे को अच्छे से छीले लेता हूँ। तो इस तरीके से आपको जो है चारों ही गुलाब के निचले सिरे को इस तरीके से छील लेना है। जो सिरा हम मिट्टी में दबाने वाले हैं उसी सिरे को आपको जो है अच्छे से छील लेना है। तो मैंने यहाँ पर चारों ही गुलाब की कटिंग के निचले सिरे को अच्छे से छील लिया है। अब ये बिल्कुल रेडी हैं मिट्टी में लगाए जाने के लिए। चलिए अब मैं आपको मिट्टी तैयार करके दिखाई देता हूँ। हमने इस पॉट में जो है अपने गार्डन की मिट्टी सत्तर प्रतिशत ली है, तीस प्रतिशत हमने इस मिट्टी में जो है गोबर खाद ऐड की हुई है। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप कंपोस्ट खाद ले सकते हैं और दोनों को आप आपस में ऐड करके इस पॉट में भर लेंगे। हमने यहाँ पर छः इंच का प्लास्टिक पॉट लिया हुआ है। अगर आपके पास प्लास्टिक पॉट नहीं है तो आप मिट्टी का पॉट ले सकते हैं, सीमेंट का पॉट ले सकते हैं। अगर मिट्टी का पॉट हो तो सबसे अच्छी बात है। तो हमने यहाँ पर गमले में मिट्टी को अच्छे से फिल कर लिया है, भर लिया है। उसके बाद आपको जो है गमले में थोड़ी वाटरिंग कर देनी है। वाटरिंग करने के बाद आपको जो है गुलाब की कटिंग लेनी है। जो हमने कटिंग का निचला पार्ट जो छीला हुआ था उस पार्ट को आपको जो है मिट्टी में अच्छे से दबा देना है इस तरीके से।
अच्छे से आप जो है गुलाब की कटिंग को मिट्टी में लगा देंगे। चलिए इसी तरीके से हम जो है चारों ही गुलाब की कटिंग को अच्छे से इस गमले में लगाई देते हैं। इस तरीके से आपको जो है चारों ही गुलाब की कटिंग को इस पॉट में अच्छे से लगा देना है। जितनी गहराई में आप गुलाब की कटिंग को मिट्टी में दबाएंगे, लगाएंगे, उतना ही अच्छा आपको जो है गुलाब की कटिंग में ग्रोथ देखने को मिलेगी, प्रोपगेशन देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आपको जो है गुलाब की चारों ही कटिंग को मिट्टी में अच्छे से दबा देना है, लगा देना है। तो ये देखिए हमने इस पॉट में चारों ही गुलाब की कटिंग को अच्छे से लगा दिया है। अब आपको इस पॉट में फिर से वाटरिंग करनी है। इस बार आपको गुलाब की कटिंग में भरपूर वाटरिंग करनी है, पानी देना है। वाटरिंग आपको किसी हजारे की सहायता से करनी है, जिससे जो गमले की मिट्टी है वो उखड़े नहीं। तो हमने यहाँ पर इस पॉट में इन चारों ही गुलाब की कटिंग में वाटरिंग अच्छे से कर दी है। ये देखिए, अब आपको इस पॉट को ऐसी जगह रखना है जहाँ पर हल्की फुल्की धूप आती हो, कम से कम आठ से दस दिन के लिए। जब इसमें अंकुरण निकल आए, जब इसमें दो दो पत्तियां निकल आएँ, तब आप इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोग जो है देसी गुलाब को रेनी सीज़न में बड़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं, प्रोपागेट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के साथ। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो लोग भी अपने घर पर देसी गुलाब को कटिंग मेथड से ग्रो कर सकें, प्रोपगेट कर सकें। धन्यवाद। Thank you.